नमस्कार, स्वागत है सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में। मैं रितेश कुमार। आज मैं आप सभी anganbadi बहनों को बताने वाला हूं कि पोषण ट्रैकर ऐप में एक बहुत बड़ा अपडेट आ चुका है। जैसे कि आप सभी anganbadi बहनें पोषण ट्रैकर ऐप में नए लाभार्थियों का जब रजिस्ट्रेशन करने जाती हैं तो वहां पे लाभार्थी के मोबाइल पे ओटीपी तो जाता है, लेकिन जैसे ही हम लोग पोषण ट्रैकर ऐप में उस ओटीपी को डालते हैं तो वो ओटीपी गलत बताता है। आज के इस अपडेट में आपको बताऊंगा कि जो भी anganbadi सेविका अब नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन करना चाहती हैं तो वो बिना ओटीपी के ही रजिस्ट्रेशन कर सकती हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आपको बिना ओटीपी के ही रजिस्ट्रेशन करना है। इसके लिए आप हमारे वीडियो में बने रहिए, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। देखिए, हमें सुबह में ही एक सेविका बहन के तरफ से मैसेज आया हुआ है। चलिए मैं आपको पहले वो मैसेज दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि जो सेविका बहन है वो हमको मैसेज की थी कि सभी सेविका ध्यान दें, आप सभी के जानकारी के लिए बताना चाहेंगे नए लाभार्थियों को पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में बिना ओटीपी के जोड़ने के लिए पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन को अपडेट कर लें, जिससे कि एप्लीकेशन में स्किप ऑप्शन दिखने लगेगा। तो जी हाँ, आप लोग जैसे ही पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट करेंगे तो वहाँ पे आपको स्किप का ऑप्शन दिखेगा, जिससे कि आप इस पोषण ट्रैकर ऐप में बिना ओटीपी के लाभार्थी को जोड़ सकेंगे। मैं आपको इसमें स्टेप बाय स्टेप करके दिखाऊंगा कैसे आपको करना है, तो वीडियो में बने रहिए। और देखिए, ओटीपी सिस्टम को एक हफ्ते के लिए बदलाव किया गया है। एक हफ्ते बाद पुनः एक बार फिर से ओटीपी वेरिफिकेशन मांगने लगेगा, स्किप का ऑप्शन हट जाएगा। इसलिए सभी को यह एक सप्ताह के अंदर अपने सभी नए लाभार्थियों को जोड़ना सुनिश्चित करें। और जैसे कि जो भी सेविका बहन हमारे साथ जुड़ना चाहती हैं व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से, तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। वहां से जाके आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकती हैं। और आपके पास भी इस प्रकार की कोई anganbadi से जुड़ी कोई भी नई नई जानकारियाँ आती है तो आप हमें शेयर कर सकती हैं। मैं उसको वीडियो के माध्यम से आप सभी को बताने की कोशिश ज़रूर करूँगा। तो चलिए अब बिना देरी किए अब हम आपको बताते हैं कि कैसे आपको नए लाभार्थियों को जोड़ना है, वो भी बिना ओटीपी के। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसा कि आप सभी anganbadi बहनों को मालूम है कि पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट करने के लिए क्या करना होता है। सीधे प्ले स्टोर में आ जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको यहाँ पे पोषण ट्रैकर लिख के सर्च कर देना है। जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको अपडेट का ऑप्शन आ जाएगा। आप लोग सिंपली यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि व्हाट्स न्यू में आठ दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को ये अपडेट आया हुआ है। यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं कि क्या-क्या अपडेट इसमें किया गया है। तो आइए हम आपको सीधे पोषण ट्रैकर ऐप में लेके चलते हैं, वहाँ पे बताते हैं कि आप बिना ओटीपी के कैसे लाभार्थियों को जोड़ सकते हैं। ये जो अपडेट है वो टेन पॉइंट फाइव का अपडेट आ चुका है। तो सेविका बहनों को काफ़ी समय से इस अपडेट का इंतज़ार था कि बिना ओटीपी के लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन कैसे करें। तो अब आप लोग आसानी से कर सकते हैं, बट आपको यहाँ पे लिमिटेड टाइम ही दिया गया है। एक सप्ताह के अंदर ही आपको ये सभी काम कर लेने हैं। तो यहाँ पे हम सिंपली लॉगिन हो चुके हैं। बाद यहाँ पे जो बेनिफिशरी का ऑप्शन देख रहे हैं इस पे आपको टच कर देना है। यहाँ पे जो भी कैटेगरी दिया गया है वो किसी भी कैटेगरी में आप नए लाभार्थियों को जोड़ सकते हैं, वो भी बिना ओटीपी के। कैसे जोड़ना है चलिए अब आपको यहाँ पे दिखाते हैं।
तो आप सभी लोगों से एक छोटी सी और रिक्वेस्ट है कि आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हाँ, इस वीडियो को आप लोग ज़रूर से ज़रूर anganbari बहनों के साथ शेयर करें ताकि जो भी anganbari बहनें नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन नहीं कर पा रही हैं वो भी अपना जल्द से जल्द कर लें। चलिए यहाँ पे जो गर्भवती महिला का लिस्ट दिया गया है उसको ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि गर्भवती महिला का लिस्ट ओपन हो चुका है। यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन का जो आप, आप लोग ऑप्शन देख रहे हैं इस पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो भी लाभार्थी नए लाभार्थियों को जोड़ना है उसका यहाँ पे सारा डाटा हम लोग फिल कर देंगे। चलिए मैं आपको यहाँ पे फिल करके दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे हमने उस लाभार्थी का सारा बायोडाटा यहाँ पे डाल दिया है। डालने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे मोबाइल नंबर भी डाला है, आधार नंबर हमने नहीं डाला है, सिर्फ आपको बताने के लिए यहाँ पे ये सारे डिटेल्स फिल करके दिखा रहा हूँ। आप लोग आधार नंबर ज़रूर डाल लीजिएगा। सभी डिटेल्स भरने के बाद यहाँ पे जो सबमिट का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इस सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि लाभार्थी के मोबाइल पर ओटीपी भेज दिया गया है, लेकिन जब आप लोग ओटीपी डालेंगे तो वो ओटीपी गलत बताएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि एक ऑप्शन को जोड़ा गया है कि स्किप फॉर नाउ. तो ये स्किप फॉर नाउ का जो नया अपडेट आया है, इससे आप लोग बिना ओटीपी के ही किसी भी लाभार्थियों का नया रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, सिंपली इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पे आप लोग क्लिक करेंगे तो आपका जो लाभार्थी है वो सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। देख सकते हैं रिकॉर्ड क्रिएटेड सक्सेसफुली, यानी आपका जो लाभार्थी है वो यहाँ पे जुड़ चुका है। यानी कि ये जो अपडेट आया हुआ है वो सिर्फ एक सप्ताह के लिए ही रहेगा। एक सप्ताह के अंदर आपको जितने भी नए लाभार्थी हैं उन सभी का रजिस्ट्रेशन आपको पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में कर लेना है। और इस वीडियो को आप लोग anganbari बहनों के साथ शेयर जरूर करें ताकि वो भी इस वीडियो से अपना जो है कि सभी नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन आसानी से कर पाएँ। तो आज हमने आपको इस वीडियो में बताया कि कैसे आपको आ, बिना ओटीपी के रजिस्ट्रेशन करना है। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी को इस वीडियो से काफ़ी कुछ जानकारी मिली होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।